हेलो दोस्तो वेलकम टू माय यूटूब चैनल प्लेविथ स्टॉक मार्केट आज की इस वीडियो में हम बात करने वाला है इंडिसन बैंक के बारे में आज संडे का दीन है और आज 6 सप्टमबर है और इंडिसन बैंक के ऊपर एक नियूज निकल के आई थी फ्राइडे के द सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक आपने हमारा टेलिग्राम चैनल नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहां से आप टेलिग्राम चैनल भी जोईन कर सकते हैं और इंडिसन बैंक ने जो फॉन रेज किया था और जो नियूज निकल के किया हैं इसको मतरें ओर डिप में देखते हैं तो जो यहां पर हमें देखने को मिल रहा है कि यह जो फंड रॉंड रेज किया है तो यहां पर इसकील हमाइब को उफ्सक्राइब हाओ तो यहां पर यां पर गटारिटि का ए roll function का ग्या ऑप वह सब्सक्रा 207 क reinforces किया जा रहा है और यहां पर जो कॉंटिटी अलटमेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्म ओपांसो चूभीस रुपे की प्राइस पर अलॉट्मेंट्स की गी है और अभी जो इंदेशन बेंक का प्राइस चल रहा है वह तक्रिबंद 618 रुपे के असपास चल रहा है और यहां पर देखसकते हैं तक्रिबंद 100 रुपे का हमें यहां पर डिफरेंस देखनों कौ मिल तो एक यहां पर एक negative point बनता है कि हमें इंडिसन बेंक में गिरावट भी देखने को मिल सकती है और एक बात यह सी भी positive निकल के आती है कि इंडिसन बेंक ने जो फॉंड रेस किया है वह अपना आप में काफी बड़ी बात है और इंडिसन बेंक इस फॉंड का यूज इंडिस करता हूं और जैसा कि आंपस देख सकते हैं हिन्दुजा Capital Limited है जो quantity यहाँ भी अनिकल के आरए उसके बार में आपको बताने की कोशिस करता हूं शीशा करता है रहा है और आसava आप देख सकते एधिसेथे काट्र medium को चलाइए वह एक करोट 62,2000 और यहां पी और जैसा दोस्तों मैंने आपको बताया था कि यह जो fund आया है इंडेसन बेंक के पास और उस fund का एक अच्छी तरह से इंडेसन बेंक के growth को लेकिंडेसन बेंक इस fund का use करता हूं मैं आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है तो अपना आप में काफी positive भी है लेकिन जो नेगेटिव भी में आपको बताया उसके उपर भी आपकी नजर होनी चाहिए अब दोस्तों फ्राइडे के दिन की इस तरह का करोबार देखने को मिला था वह देख लेते हैं और उसके बाद हम चार्ट पर जाएंगे और देखेंगे के नेक्स्ट लेवल और देखने को मिल रही है अब हम दोस्तों चार्ट पर जाएंगे और करेंगे के नेक्स्ट विक क्या लेवल टार्गेट देखने को मिल सकते हैं तो मैंने यहां पर इंडिसन बेंग का चार्ट ओपन किया हुआ है और यहां पर मैंने कुछ लाइन ने ट्रो करके रखे और लेवल और इडिंटिफाई करके रखे जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि नेक्स्ट विक के ल एकुमिलेट होता हुआ हुआ हमें इंडिसन बैंक देखनों को मिल रहा है पिछले विक से कंटीनुसली एक रेंज बनाके इंडिसन बैंक मूमेंट कर रहे है और जो रेंज निकल के आ रही है जो सपोर्ट ले रहा है उस ज Ama का रेंख निकल रहे। और जिस तरह से जो नियूज निकल के आई थी जो फॉंड रेज किया है इंडिसन बैंग ने और वह सकता है उसके चलते हमें इंडिसन बैंग अगर रियक्ट करता है तो अगर यह जो सपोर्ट ब्रेक करता है 605 रुपे का या पकड़ लो 600 का अगर 600 के लेवल के निचे लोड पोजिशन बनानी है और आपका जो टार्गेट रहेगा और फिस छेसो पांस और छेसो पचास सकते है और उपर की और निकलता है अगर 650 के उपर निकलता है रिजिस्टेंस को ब्रेक करता है और पोजिटिवली रियक्ट करता है इंडिसन बैंक तो हमें जो टार्गेट देखने को मिल सकता है तो इन लेवल्स को दौस्त आप रखावट कर सकते हैं और आप अपना भी एनालीसिस करके दोस्तों बनानी है और रसाइक की बात करें वहां पर इंडिसन बैंक चेस्ट के आसपास भी हमें देखने को मिल सकता है अगर अगर पांसव पांसब पास पोजिशन बना सकते हैं या तो फिर स्विंग टेडिंग ये अच्छा मुनाफ़ा भी यहां से आप निकाल सकते हैं तो इन लेवल्स को पोच आउट कीजिए और आप अपना भी एनालेसी कीजिए उसके बाद दोस्तों पोजिशन बनाई है वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिए और हमारी चैनल पर नहीं हो तो हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अभी तक आप टेलेग्राम चैनल भी जोइन कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही थैंक्यू अगैन फॉर वाचिंग इस वीडियो